नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। और दोस्तों आज मैं आपको जिस औषधि पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ दोस्तों, जिसकी मैं पहचान कराऊंगा उसको आप ध्यान से देखिएगा। ये जो पौधा है ना, इस पौधे के कांटे होते हैं। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर इसमें पत्ते निकलते हैं ना, वहीं पर इसमें कांटे होते हैं और वहीं पर इसमें फूल भी आते हैं। ये देखिएगा, इसकी बनावट कुछ कुछ ताल मखाना के समान नज़र आती है। जिस तरीक़ा से ताल मखाना के पत्तों के पास कांटे होते हैं, उसी तरीक़ा से इस पौधे के पत्तों के पास ही कांटे होते हैं। दोस्तों इस अद्भुत और दिव्य जड़ी बूटी का नाम है बज्रदंती। जी हाँ दोस्तों, आपने एडवर्टाइज में बहुत सुना होगा कि बज्रदंती बज्रदंती बी को बज्रदंती, तो ये बज्रदंती है। और ये बज्रदंती, ये पियाबासा, इसको कटसरेया के नाम से पहचाना जाता है, जाना जाता है। दोस्तों इसको पियाबासा कहते हैं, इसके पीले फूल होते हैं। तो आज मैं इस बज्रदंती पियाबासा यानी कि कटसरेया के कुछ बहुत ही चमत्कारी और महत्वपूर्ण फायदे बताऊंगा जो आपके लिए अनेक फायदे होंगे। दोस्तों ये बज्रदंती एक ऐसी अद्भुत जड़ी बूटी है जो दांतों को बुढ़ापे तक वज्र के समान मजबूत और टिका कर रखती है, इसलिए इस औषधि का नाम है बज्रदंती। दोस्तों ये एड़ियाँ और गठिया तथा बालों के लिए वरदान साबित होती है। जी हाँ दोस्तों, जिनकी फटी एड़ियाँ होती हैं उनके लिए अद्भुत है, गठिया रोग में और बालों के लिए तथा दांतों के लिए ये वरदान है। दोस्तों मैं बज्रदंती के कुछ फ़ायदे आपको बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी और फ़ायदेमंद होने वाले हैं। दोस्तों ये जो बज्रदंती है, दंत लाभ के अलावा बज्रदंती बुखार, सांस की बीमारी, खांसी, जोड़ों में दर्द, गठिया, घाव तथा फोड़े फुंसी इत्यादि को समाप्त करने के लिए तथा पाचन शक्ति को दुरुस्त करने के लिए इस औषधि का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों बुखार में आप इस औषधि का प्रयोग कैसे करेंगे? बुखार होने पर बज्रदंती का अगर आप पंचांग ले लेते हैं और उसमें थोड़ी पिप्पली मिला करके अगर आप काढ़ा बना करके सेवन करते हैं तो ये बुखार को ठीक कर देता है। जी हाँ दोस्तों, बज्रदंती के ताज़े पत्ते लेकर उन्हें सुखाकर कटोरे में पानी डालकर और थोड़ी अगर पिपली डालकर अगर काढ़ा बना लें और फिर काढ़ा छान करके अगर दिन में दो बार सेवन करते हैं तो ये आपके कैसे भी बुखार हो, मलेरिया बुखार हो, चिकनगुनिया बुखार हो या फिर टाइफाइड बुखार हो, सब इस प्रकार के बुखार में अद्भुत लाभ करती है। दोस्तों दांतों में अगर, मसूड़ों में अगर खून आता है या दांतों में अगर कोई तकलीफ है, तब आप मसूड़ों और मसूड़ों और दांतों की समस्या को दूर करने के लिए सेंसिटाइजेशन की समस्या अगर दांतों में होती है या फिर दांतों में कैविटी है तो बज्रदंती सबसे अच्छी जड़ी बूटी मानी गई है। इस औषधि को दूर कर ये है जो बज्रदंती की जड़ से तैयार जड़ी बूटियों से कुल्ला करने से ये समस्या खत्म हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना है बज्रदंती, अपामार्ग, सौंठ, पिपरी, काली मिर्च और लौंग। इन औषधियों को आपको ले लेना है और ले करके आपको कूट करके, पीस करके, कपड़े से छान करके चूर्ण बना लेना, या फिर आपको कुछ नहीं करना, इस औषधि का क्वाथ बना करके और उस क्वाथ को मुँह में भर करके कुल्ला करने से, गरारा करने से मुँह की बदबू, दांतों का सड़ना, पायरिया, मुँह से खून आना इत्यादि समस्त प्रकार के जो समस्याएं खत्म हो जाती है। या फिर बबूल की छाल, बज्रदंती, हल्दी, पिपली, सौंठ और लौंग, इन सभी औषधियों का कपड़ छन चूर्ण करके और अगर आप अपने दांतों पर रगड़ते हैं तो ये दांतों को मजबूत करती है और ये आपकी समस्त बीमारियों को लाभ देती है। दोस्तों, बज्रदंती की पत्तियों का पेस्ट बनाकर अगर घाव पर लगाते हैं, फोड़ों पर लगाते हैं तो दर्द में राहत मिलती है और घाव में सूजन बिखर जाती है और अतिशीघ्र अतिशीघ्र भर जाती है। बज्रदंती की पत्तियों का पेस्ट बनाकर अगर सिर पर लगाते हैं तो इससे बालों का विकास होता है। पत्तियों का पेस्ट बनाकर फटी एड़ियों पर लगाने से फटी एड़ियाँ भी खत्म जो ठीक हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, जिनकी एड़ियाँ ज़्यादा फटती हैं तो वे इस औषधि का प्रयोग जरूर करें। बज्रदंती के पंचांग का प्रयोग चिकित्सा की सूखी खांसी के लिए अद्भुत माना गया। आप अड़ूसा ले लें, बासा, बज्रदंती और सौंठ, अड़ूसा, बासा, बज्रदंती और सौंठ, इन औषधियों को लेकर के आप चूर्ण तैयार कर लें और फिर उस औषधि में आप शहद मिला करके, जी हाँ दोस्तों, ये जो चूर्ण बचा ना, इसमें आप शहद मिला करके अगर सेवन करते हैं तो ये आपकी सूखी हुई खांसी को, जो कुकर खांसी चलती है बगैर उसके, उसको ख़त्म कर देता है। इसके साथ ही साथ गठिया रोग में आप पेस्ट बनाकर लगा सकते हैं और पेय पदार्थ के समान पी सकते हैं। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।